अस सरुकार कानपूर में काशे प्रस्ताज जैस्वाल समारों कायूजन कही कारेक्रम काहोगा आयूजन अब लखनव में जमीन के प्रंक्रण में व्यक्ति पर हमला पुलिस ने पृणित को ही बेजाज है नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नंदिनी यादव वक्त हो चुका है उत्तरप्रदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर क्यूर लखनों में स्वक्ष भारत मिशन उत्तरप्रदेश ने स्वक्ष वरासत अभियान की घोश्रा की है यह अभियान 14 से 24 जनवरी तक चलेगा इस स्वक्ष वरासत के जर राजय मिशन ने देशक स्वक्ष भारत मिशन उत्तरप्रदेश ने वर्च्वल बैठकर यह जानकारी दी है स्वक्ष भारत मिशन नगरिये के तत्वाधान में एक स्वक्ष विरासत अभियान 14 जनवरी से लेकर के 24 जनवरी के बीच में यह चलाया जा रहा है और यह अभियान एक संयुक्त वेंचर है अर्बन डिपार्टमेंट की पहल पर परियतन विभाग के साथ में संयुक्त रूप से हम लोग इसमें आगे बढ़ रहे हैं पूरे प्रदेश में 75 ऐसे हेरिटेज साइट्स को हम लोग ने आइडेंटिफाई किया जो अलग-अलग निकायों में स्थित हैं और इन सभी हेरिटेज साइट्स पर एक बहुत इंटेंसिव स्वच्चिता अभ्यान की परिकल्पना के साथ में यह स्वच्च विरासत अभ्यान शुरू किया जा रहा है इसमें विबिन अक्टिविटीज प्लान की हैं हम लोगोंने और 14 जन्वरी को इसकी जो शुरुवात है वो एक पतंग महुत्सव के माध्यम से की जा रही है सभी जो विरासत की जो साइट्स हैं उन सभी साइट्स पर पतंग महुत्सव आयोजित होगा और यूथ और जितने भी जन प्रतिनिधी हैं जन सहवागिता है इसको एंशूर करते हुए बहुत ही एक पॉजिटिव एंवार्मेंट क्रेट करने का हम लोगोंने प्रयास किया अब यह आपको विदित भी है कि उत्तर प्रदेश को G20 समिट के मेजबानी का भी मौका मिला है और Global Investors Summit भी होल्ड होने जा रही है तो इस वैश्विक इवेंट्स इतने सारे मेजबानी करने पे उत्तर प्रदेश को मिले है जो उसमें उस बैकड्रॉप में हम लोगोंने सोचा कि जो हमारी हेरिटेज साइट्स हैं उन पर विशेश रूप से एक टूरिस्ट फुट्फॉल जो बाहर के लोग आएंगे वो जरूर जरूरत थी कि हम एक स्वच्चता के बहुत अच्छे स्टैंडर्ड्स एंशूर करें तो वहां आसपास की जो विसिनिटी है उस एरिया में सफाई विवस्था सिंगल यूस प्लास्टिक पे पूंता प्रतिबंध है उस संबंध में गतिविधी और जो टॉयलेट्स जिस इन जगाओं पर हैं उनमें एक अच्छी सुविधा उपलब्द कराना ये सारे दाइरे पर हम लोग काम करेंगे और इस पूरे अक्टिविटी के दौरान परियतन विभाग से भी हमारा जो है समन्वे रहेगा 75 परियतन इस्थल अलग अलग जगाओं के चिन्नित किये गए हैं जिसमें कई विशिष्ट उलेखनी है जो है ताजमहल है आगरा का लख्णौं का इमामबाडा है रेजडेंसी है वहीं वरानसी में जो घाट्स हैं आयोध्याक में मंदिर है गुपतेशपर घाट है तो इस प्रदेश वासियों को मेरा यही आवान रहेगा यही संदेश रहेगा कि स्वच भारत मिशन नगरिये बहुत भूबी अपनी प्रतिबद्धिता निभारा आया है लेकिन जन सहभागिता जो है वो मैं आवाहन करना चाहूंगी कि लोग आगे आए और इन अभ्यानों में ज उसको दिखाएं और व्यावार परिवर्तन जो है उसको अपने जीवन शैली का एक अंग बनाएं और स्वच भारत मिशन नगरिये की यह जो पहल है उसको सार्थक बनाने में हमारी हेल्प करें लखनों के इंटेग्रल विश्व विद्याला में 14 में दक्षांत समारो का आयूजन हुआ इस कारिक्रम में बुख्य अतीथी के रूप में रक्षा मंत्री राजनास सिंग शामिल हुए इनके साथ डेप्टी सियम रिजेस पाठक गेस्ट आफ ऑनर के रूप में शामिल हु बुलन शेहन में सामोहिक दुशकर्म पिड़ता ने आरूपियों पर गंभीर आरूप लगाए हैं। बाद भी आरूपियों के गिरहतारी नहीं की गई। पिरता का आरूप है कि जब परिजनों के साथ SSP कार्याले के लिए निकली तो आरूपियों ने रास्ते में उसका पीछा किया और SSP ऑफिस जाने से रोका। वहीं इसके बाद SSP ने पुलिस को 24 घंटे में आरूपियों की गिरहतारी के निर्देश दिये हैं। लखनओ के इंद्रा नगर थाने में भूमा आफियाओं के होसले कितने बुलंद है इसकी ताजा बानगी एक बार फिट देखने को मिली है। लखने के दबंगे यहीं नहीं रुकी वो हॉस्पिटल जाधमके और जबरन विशाल को डस्चार्ड करवा दिया। और थाने लेकर पहुचा जहां पुलिस ने उल्टा विशाल को ही जेल में भेज दिया है। परिजनों का कहना है कि अभी जीत इस छेतर में जमीरों पर कबजा करता है और पुलिस भी उसके साथ मिली है। कानपूर में 15 जनवरी को लाजपत भावन में मोती जील में 81 प्रिशाद जैसवाल समर्पिस समारू आयूजित किया गया है। हमारे जीवन को अच्छा बनाने में हमारे बुजुरगों का काफी योगदान होता है। कि स्वार्ता कुद देश है कि विश्टों के पृसित इतियास कार जिनों ने शिद्ध कि अपने सोथ के माध्यम से भारत का इतियास गुलामी का इतियास नहीं है जो सर्व सामानी लोगों के दिमाग में रहता है कि हम सद्यों तक गुलाम रहे हैं उन्होंने सिद्ध किया कि ह हमारा इतियास गुलामी को कि चाह्वािज नहीं कर नहीं किया शियिक्षा कि हमने हमेसा उसके खिलाब संगर्ष किए और विज्य हुए और इसमर्टहुस को लोग मेधावी बच्चों का सम्मान भुजुर्गों का सम्मान और विवायोग युवक योती पर्चे कारक्रम इस बार एक नया कारक्रम हमने जोड़ा है आठ साल से बारा साल के बच्चों का डांस कमप्रिशन उसमें उनको पुरस्कत किया जाएगा और एक जो फोसल मीडिय में फस जाती है उसके खिलाब भी अव्यान चलेगा हमारा समाज बहुत पिछड़ा हुआ तो कुछ लोग स्वेम सेवी लोग बड़े उत्साही लोग आए और उन्होंने जब उससे बात की तो मुझे लगा कि मुझे भी अपना योगदान देना चाहिए अपने समाज के ब बच्चों का जो है कुछ उनकी पढ़ाई लिखाई में मदद हम लोग कर सकते हैं तो भी करते हैं फाइनेंसियल मदद कर सकते हैं उनका गाइडेंस करते हैं तो जो है ऐसे ही कारिक्रम में हम लोग जुड़ रहे हैं दीरे दीरे एक चेन बना रहे हैं जिससे हम लोग समाज में अपने समाज को भी आगे लाएं और समाज की भी सेवा कर सकें यही हमारा उद्देश से है हमारी समस्था का उद्देश से यही है। विवेकनयन्द केंद्र कन्या कुमारी के बस्ध वर्स में तो फूरे हुए तो पचास वर्स पोरे हों के उनक्ष में यह यात्रा विवेकनयन ने संदेसयात्रा के नाम से तर viewing रदेस में यात्रा निकलेगी कानपूर 21 जनवरी को साइंग 7 बजय यात्रा आगमन होगा कानपूर के विवेकानंद गेंद्र कन्या कुमारी उत्रपदीश प्रांथ इस्टी कानपूर प्रेस कलब वार्ता का आयुजन किया जहां कि भारत सरकार के संस्कृति मंत्राले के सहयोग से विवेकानंद संदेश यात्रा का आयूजन किया जा रहा है यह संदेश यात्रा नेता जी सुबाश चंद्रबोस की जयनती तक 21 जिलों में भ्रमण करते हुए लखनों में समाप्त होगी वहीं उत्रप्तेश प्रांत के विवेकानंद केंद्र के 50 वर्ष पूरे होने परियसंदेश यात्रा निकाली जा रही है कानपूर में सिख समुदाई ने गुरू सिंख सभा के अध्यक्ष के खिलाफ मोर्चा खोला है उन्होंने गुरू सिंग सभा के अध्यक्ष पर आरोप लगाया कि उन्होंने गुरुद्वारे के करोड़ों रुपे का दो रुपे हो किया है साथी सिख समुदाई ने कमिशनर को ग्यापन सौप कर सिखों को वोटिंग राइट दे कर चुनाओ करानी की मांग की है सिखों की मांग है कि कानपूर गुरुद्वारा कमिटी के सम्विधान को बदल कर 18 साल की उम्र के उपर के सिखों को वोटिंग राइट दिया जाए और सब को वोट डालने का अधिकार मिले साथ ही उन्होंने प्रशासन के देखरेक में पूरा चुनाओ करानी की मांग की है हमारी शुरू से एक डिमांड है आपके समने हम एक ही फर्याद लेके आए हैं और जिलब प्रशासन के पास लेके आए है कि कानपुर का हर सिख जिसकी आईउ 18 साल के उपर है वो सिंग सबा का मेंबर गिना जाया क्रोडो रुपे की प्रापर्टी क्रोडो रुप्या हमारा बरबाद हो रहा है जो सिख कॉमूनिटी के काम नहीं आ रहा है हमारे स्कूलों का अकार जाकार जो उनका है वो सब बदल दिया गया है वहां पर 23 चोबिस जो पोस्टिंग की गई उन सारी की सारी पोस्टिंग अधरकास से की गई इनके साथ एक डेलीगेशन यहां पर मिलने के लिए आया था उन्होंने प्रमो कुर्प से अपनी जो समस्या है उसको बताते हुए यह जिला प्रशासन से और हमसे अनुरोत किया है कि स्री गुरु सिंग सभा लाटुश रोड कानपूर का चुनाओ पारदर्शी तरीके से हो प्रशासन की देखरेक में हो और इसके जो स्टेट बाइलाज है उनको जो इनके अनुसारी निरतर्क हो चुके हैं इने बदलकर जो उसकी सदसेता है उसके नियम होगे रहा उसमें इंक्लू कर दिये जाए इनके द्वारा जो मिमोरेंडम दिया ग लखनव विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना एक नई पहल करने जा रहे हैं उनका कहना है कि हम हर साल बेस्ट MLA आवार्ड देंगे इसके लिए चैनित समिती बनाई जाएगी जो विधायकों को उनके कामों को देखते हुए उत्कृस्ट आवार्ड सौपेगी इस समिती के मुख्या विधानसभा अध्यक्ष खुद होंगे वहीं उन्होंने जी ट्वेंटी का जुक्र करते हुए कहा कि इस समित में हर विधानसभाओं को अपने बारे में जानकारी रखने का अफसर मिलेगा अभी के लिए उत्तरप देश की खबरों में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम टीवी अब देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार